हलो दोस्तों हमारी चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मैंगो बर्फी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल लेकर सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से कीजिए और चले इसे बनाते है दोस्तों मैंगो बर्फी बनाने के लिए हमने दो आम का पल्प निकाल लिया है अब हम इसको एक मिक्सी जार में ट्रांस्फर करेंगे अब इसमें चार बड़े चम्मत चीनी डाल देंगे और हम इसको मिक्सी जार में चला लेंगे यह देखिए हमने इसको मिक्सी जार में पीस लिया है अब हम इसको एक कढ़ाई में ट्रांस्फर करेंगे और इसको मीडियम आज पर चलाएंगे दोस्तों इसे हमें लगातार चलाते रहना है और अब हम इसमें लगबग आधा कब दूट डाल देंगे और इसको फिर से हम लगातार चलाते रहेंगे दोस्तों इसे हमें बहुत अच्छे से पकाना है हम इसको लगातार चलाते रहेंगे इसमें हलका उबाल आने पर ये इस कप से नाप करके हम आधा कप मिल्क पाउडर डाल देंगे ये लगबग 100 ग्राम है और इसको हम लगातार चलाएंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए गैस हमने मीडियम ही रखी हुई है हम अच्छे से इसकी जो गुठलियां बन रही है वो भी इसमें तोडेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे हमें इसको बहुत अच्छे से पकाना है यह देखिए मिल्क पाउडर इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है यह एकदम स्मूध हो गया है अब इसमें कोई गुठली भी नहीं है यह देखिए अब हम इसमें लगबग एक चौथाई कप कोकोनट पाउडर डाल देंगे इस कप से नाप करके हमने चौथाई कप कोकोनट पाउडर लिया है इसको हम डाल करके लगातार इसको चलाएंगे दोस्तों यह हमें तब तक पकाना होता है जब तक यह जो हमारा पल्प है वो सूख करके एक डो जैसा ना बन जाए कड़ाई में यह लगातार चलाते चलाते कड़ाई में एक डो की शेप ले लेगा दोस्तों देखिए बैटर हमारा थोड़ा और गाड़ा हो गया है इस स्टेश पर आकर हम इसमें ड्राइफ्रूट्स डाल देंगे यह हमने बादाम और काजू छोटे-छोटे कट कर लिये हैं उनको हमने इसमें डाल दिया है डाल करके अब हम इसको और पकाएंगे और यह कुछ तीन से चार इलाइची का पाउडर है वो भी इसमें डाल देंगे और इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे हम तो अब हम इसमें लगबग एक चम्मच घी डाल देंगे हम हमने इसमें एक बड़ी चम्मच घी डाला है और अब हम इसको घी डालने के बाद और पकाएंगे यह थोड़ी देर और पकाने के बाद यह देखे इस तरीके से डो फॉर्म में आ जाएगा यह कड़ाई बिल्कुल छोड़ देगा और हमें लगबग इसको इसी फॉर्म में चाहिए ताकि हम इसकी बर्फी जमा सकें कि गैस हम बंद कर देंगे दोस्तों बर्फी जमाने के लिए हमने एक ट्रे ली है उसमें हम यह फॉइल पेपर इस तरीके से सेट कर देंगे और अब हम इसमें यह डालते जाएंगे और इसको ऐसे स्मूध कर देंगे उपर से तो ऐसे स्मूध करने के बाद हम इसको तीन से चार घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी ठंडा होने के लिए रख सकते हैं दोस्तों तीन से चार गंटे हो गए है और हमारी बर्फी टयार है, हम इसको ऐसे पीसेज में कट कर लेंगे और दोस्तों ये मेंगो बर्फी बहुत ही यमी बनती है अगर आपको हमारी आज की रेसीपी पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर कीजे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हम आप से फिर्म में लेंगे एक नए वीडियो में थैंक यू फो वाचिंग आज चैनल